तो आ चुके Exercise 3.3 के क्वेश्चंस की वीडियो में। इसके पहले वाली वीडियो जाके पहले देख लेना, उसमें मैंने कुल 11 फॉर्मूलेज बताए, ठीक है, वो अपन को बिल्कुल ढंग से बहुत अच्छे से लर्न करने पड़ेंगे, पूरे एक्सरसाइज में काम आएंगे। तो 3.3 का क्वेश्चन 1 क्या बोला हमें, प्रूव that. अब इस क्वेश्चन में बहुत सारे आएंगे। फर्स्ट देखते हैं, sine square pi by six plus cos square pi by three minus tan square pi by four, हमें प्रूव करना है, इसका आंसर आना चाहिए माइनस का वन बाय टू, ठीक है, इतना क्लियर है तो हम आंसर कर लेते हैं। भाई लिखा क्या हुआ है सबसे पहले वो उतार लो, sine square pi by six plus cos square pi by three minus tan square pi by four is equals to. अब is equals to क्यों नहीं उतारेंगे, क्योंकि अपन ने एल एच एस लिया है, यहाँ पे लिख दो L H S, left hand side, मतलब उल्टे हाथ का ले रहे हैं हम और राइट हैंड साइड का हमें प्रूव करना है। तो अब देखो पाई बाय सिक्स, अब ये तो रेडियन में है, मुझे पाई बाय सिक्स की वैल्यू पता है नहीं, चलो मुझे पता भी है तो मैं आप लोगों को कैसे समझाऊं, तो सीधी सी है कि पाई की वैल्यू डाल दो इधर, 180 होती है, 180 के अपॉन में क्या है सिक्स है, पाई की वैल्यू इधर डाल दी 180 अपॉन में सिक्स है ही सही, मतलब पाई बाय सिक्स की वैल्यू क्या हो गई, ये काट लो सिक्स थ्री जा एटीन, पाई बाय सिक्स की वैल्यू ये रेडियन में है और इसको डिग्री में क्या हम क्या बोलेंगे 30 डिग्री। तो पाई बाय सिक्स की जगह पे मैं लिख देता हूं sine square 30 degree plus pi by three की जगह पे ऐसे ही कर लो कि पाई बाय थ्री है ना, मतलब क्या हो गया वन एट्टी बाय थ्री और ये कटा हमारा 60 बार, मतलब क्या आ गया 60 degree. Pi by three radian में बोलते हैं और 60 डिग्री डिग्री में बोलते हैं, तो यहाँ आ गया 60 degree minus tan square pi by four की वैल्यू क्या होती है 45, डाल के देख लेना one eighty by four, four ये कटा 45 बार, ठीक है 45 डिग्री, ये आ गया हमारे पास 45 डिग्री। तो अब मुझे साइन 30 की वैल्यू पता है, ठीक है, साइन 30 की वैल्यू पता है मुझे वन बाय टू, यहां लिखा हुआ है स्क्वायर तो मतलब इसका भी स्क्वायर हो जाएगा, प्लस कॉस 60 की वैल्यू मुझे पता है वन बाय टू, यहां लिखा हुआ है स्क्वायर तो यहां भी स्क्वायर हो जाएगा, माइनस टेन पैंतालीस की वैल्यू होती है वन, यहां पे भी स्क्वायर है तो यहां पे भी स्क्वायर लग जाएगा। अब क्या करेंगे, ये हो गया वन बाय फोर प्लस ये भी हो गया वन बाय फोर और माइनस का वन, क्योंकि वन का स्क्वायर तो वन ही होता है। अब हम ले लेते हैं यहाँ पे एलसीएम, तो मेरा आ गया फोर एलसीएम और ये कटा one plus one plus four, कैसे फोर वन जा फोर, वो जो वन है उसको इससे इंटू करो वन से तो वन वन जा वन, वो मैंने यहाँ लिख दिया। फिर फोर वन जा फोर, तो जो वन है उस वन को इस वन से इंटू करो तो one plus one into one one लिख दिया मैंने, माइनस यहाँ पे माइनस है सॉरी, हाँ तो यहाँ पे वन है ना, वन फोर जा फोर होता है, तो जो फोर है उस फोर को इंटू वन करा तो फोर आ गया, जिसको एलसीएम लेना आता है वो तो अच्छे से समझ रहा होगा। तो ये क्या हो गया हमारे पास वन प्लस वन माइनस का फोर बाय फोर, मतलब क्या आ गया two minus four by four, ठीक है। और बड़ी डिजिट में से छोटी डिजिट माइनस करने पर अगर बड़ी डिजिट के आगे माइनस है तो माइनस रह जाता है, फोर में से टू गया टू, अपॉन में फोर, ये कटा वन बाय टू, मतलब आ गया माइनस का हाफ, ये आ गया हमारा राइट हैंड साइड, ठीक है। एल एच एस को हमने एल एच एस को हमने राइट हैंड साइड के इक्वल प्रूव कर दिया, तो हेंस प्रूव्ड। यहीं पे हमारा Exercise 3.3 का क्वेश्चन 1 खत्म होता है।